So hello everyone, welcome to Abhimanyu IAS. So students, कैसी चल रही है आप लोगों की CSAT की तैयारी? तो कुछ नया सीखा आप लोगों ने? देखिए sitting Arrangment का पार्ट वन हम कर चुके हैं, ठीक है। sitting Arrangment का पार्ट वन आपके पास आ चुके हैं, आज पार्ट टू। और इसमें बेसिकली मैं थोड़े डिफिकल्ट लेवल के क्वेश्चन ला रहा हूँ, और वो भी सर्कुलर अरेंजमेंट के, कि सर्कुलर का और कौन कौन सा अरेंजमेंट आ सकता है मेरे पास। क्लियर? <laughs> जैसे सर्कुलर आ गया आपके पास, आज एक रेक्टेंगुलर का क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बड़ा आसान सा है, बट आपको थोड़ा सा सोचना पड़ेगा उसके बारे में। क्लियर? तो ऐसे क्वेश्चंस बहुत आपको लाभदायक हो सकते हैं। और मैं अभी भी कहूंगा एक टारगेट बेस्ड स्टडीज करना बहुत जरूरी है। आप क्या करें, टारगेट बेस्ड स्टडी करिए, जो कैसे होगी आपकी माइक्रो कोर्स के थ्रू। माइक्रो कोर्स वो कैसे करेंगे मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो के एंड में। तब तक जुड़े रहिए और प्लीज वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब चैनल को करना मत भूलिए। चलिए स्टूडेंट्स <coughs> देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, हमारे पास एक नया बैच स्टार्ट हो चुका है, जिसकी डिटेल आपको स्क्रीन पे दिख रही होंगी, जिसकी टाइमिंग्स है बेसिकली मेरे पास तीन से लेकर साढ़े चार, तीन से लेकर साढ़े चार इस बैच की मेरे पास टाइमिंग्स है। डेढ़ घंटे होता है, बट ये बैच बेसिकली कब तक है मेरे पास, ये पांच बजे तक है। क्यों? ये तीस मिनट क्या होगा इसके बारे में मैं बताऊंगा आपको थोड़ी देर में, जब तक आप बाकी देखिए। देखिए इस बैच में क्या है, इस बैच में टोटल मेरे पास four days a week batch है, ठीक है, ऑलमोस्ट चार दिन है। टोटल लेक्चर्स कितने, एक सौ अस्सी प्लस, यानी इसको दो पार्ट में तोड़ा गया, पार्ट ए और पार्ट बी। पार्ट ए और पार्ट बी में तोड़ा गया। पार्ट ए में तकरीबन तकरीबन नब्बे लेक्चर्स हैं मेरे पास, और पार्ट बी में कितने मेरे पास, नब्बे से थोड़े ज्यादा लेक्चर हैं, ठीक है। अब देखो पार्ट ए की बात करें, पार्ट ए एक्चुअली मेरे, ये मेरे पास पता क्या है, ये मेरे पास जीरो टू हीरो बैच है, जीरो टू हीरो बैच है मेरे पास, ठीक है जी। मतलब मेरे पास ये नब्बे लेक्चर, ये मेरे पास लाइव बैच है, आपको उसे ऑनलाइन बैच बोल लो प्लस ऑफलाइन बोल लो, ये मेरे पास ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन बैच है मेरा। क्लियर? अब इसमें क्या है, ये जो नब्बे लेक्चर मिल रहे हैं ना मुझे, वही लाइव बैच में मिल रहे हैं मुझे ऑनलाइन। क्लियर है? अगर आप मोहाली हमारे हेड सेंटर के आसपास रहते हैं तो ऑफलाइन अवेल कर सकते हैं, अदरवाइज घर बैठ के आप ऑनलाइन भी इजीली लगा सकते हैं पोर्टल के थ्रू। क्लियर? इसमें टोटल क्या है, नब्बे लेक्चर हैं, पचास इसमें आपको क्वांट के लेक्चर है, बट पचास से थोड़े ज्यादा ही है, पच्चीस इसमें लॉजिकल रीजनिंग के लेक्चर है, पच्चीस लॉजिकल के लेक्चर हैं, और पंद्रह मेरे पास इसमें किसके हैं, इंग्लिश के लेक्चर मुझे देखने को मिल रहे हैं। क्लियर? तो ये मेरे पास दे रख।
प्रीवियस लेक्चर कितने हैं? प्रीवियस ईयर लेक्चर्स मेरे पास इसमें पंद्रह हैं, ठीक है। एमसीक्यू प्रैक्टिस सेशन कितने मेरे पास? फिफ्टी प्लस। ये कौन सा? ये पार्ट बी है। ये जो तीन पॉइंट है ना, ये एक्चुअली मेरा पार्ट बी है, ठीक है। ये जो तीन पॉइंट है ये मेरा पार्ट बी, क्लियर। इसमें क्या है, एमसीक्यू प्रीवियस ईयर लेक्चर्स कितने हैं? पंद्रह। एमसीक्यू प्रैक्टिस सेशन कितने हैं? पचास प्लस। और लाइव मेंटरशिप सेशन कितने मेरे पास? तीस से ज्यादा। तो ये टोटल अगर आप देखेंगे इसकी डिस्क्रिप्शन में, जब आप लिंक दे देखेंगे इसका, तो वहां पे आपको थोड़े ज्यादा लेक्चर दिखेंगे, क्योंकि हमारा वीकली टेस्ट है उसकी भी डिस्कशन की वीडियोस इसमें जा रही हैं। क्लियर। अब देखो जरा इसमें क्या है, कहाँ डिस्कशन, कैसे डिस्कशन, मैं धीरे धीरे आपको सारे पॉइंट बताता हूँ। सबसे पहले आपको पोर्टल पे वीकली शेड्यूल दिखेगा, ठीक है। वीकली, सबसे पहले आपको वीकली शेड्यूल दिखेगा, ठीक है। इसमें क्या होगा, इसमें आपको लेक्चर लगा मिलेगा, ठीक है। इसमें आपको लेक्चर लगा मिलेगा। अब इस लेक्चर को कैसे लेके चलना है, इस लेक्चर में तीन चीजें मिलेंगी। सबसे पहले लेक्चर की पीडीएफ, ठीक है, नंबर दो पे रिसोर्सेज, और नंबर तीन पे मिलेगी प्रैक्टिस शीट। अब मैं वन बाय वन आपको बताऊंगा थोड़ी देर में, एक दो मिनट के अंदर ही, कि इनका यूज कैसे करेंगे। देखो लेक्चर की पीडीएफ क्या है, सबसे पहले क्या है मेरा लेक्चर की पीडीएफ। ये पीडीएफ वो होगी जो हमें लेक्चर के अंदर डिस्कस करनी है। मतलब जैसे अगर टाइम एंड वर्क के क्वेश्चंस हैं या नंबर सिस्टम के या नंबर सीरीज के कोई भी क्वेश्चंस हैं, तो वो क्वेश्चन पहले ही पीडीएफ के तौर पे आपको लेक्चर के साथ लगे मिलेंगे, वो आप कर सकते हैं इजीली। क्लियर। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है मेरे पास रिसोर्सेज। रिसोर्सेज क्या होंगे, रिसोर्सेज मेरे पास कौन सा पार्ट होगा? रिसोर्सेज मेरे पास वो पार्ट होगा चैप्टर का जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स हो सकते हैं, वन लाइनर हो सकते हैं, आपके कुछ शॉर्ट क्वेश्चंस हो सकते हैं। क्लियर, जो चैप्टर को समझने में मेरी इजीली मदद कर। नंबर तीन पे क्या आएगा मेरे पास, प्रैक्टिस शीट। नंबर तीन पे क्या है स्टूडेंट्स, प्रैक्टिस शीट। अब प्रैक्टिस शीट क्या है, अब इस प्रैक्टिस शीट में क्या होगा मेरे पास, देखो जरा ध्यान से, इस प्रैक्टिस शीट में क्या होगा मेरे पास। अगर मैं इस प्रैक्टिस शीट की बात करूं, वैसे ही क्वेश्चन जैसे लेक्चर में हमने किए हैं, आठ से दस क्वेश्चन, पंद्रह बीस क्वेश्चन, जितने भी क्वेश्चन अवेलेबल होंगे वो आपको घर से करने के लिए मिलेंगे। क्लियर। और इनकी डिस्कशन होगी। ये तीस मिनट हमारा डाउट सेशन बोल लो इसको या डिस्कशन सेशन, जो आपने बोलना बोलो। इस तीस मिनट में हम आपके सारे के सारे डाउट्स लेंगे या इस या पिछली वाली जो असाइनमेंट आपको दी है उसको मैं डिस्कस करूंगा। क्लियर। तो ये मेरे पास पूरे एक लेक्चर के बारे में मैंने आपको बताया। अब नेक्स्ट मेरे पास है आपका सबसे एंड में क्या आ गया, अब जो हमने पूरे हफ्ते में पढ़ा, हमें कैसे पता कि हमें कितना याद है, हमने क्या अच्छे से प्रैक्टिस की, कैसे हमें ये पता चलेगा, ये बताइए प्लीज, कैसे पता चलेगा कि हमने जो पूरे हफ्ते में पढ़ा वो ठीक भी है, हमने जो किया गया हमने उससे कुछ सीखा, वो हमारा होगा weekly class test. Weekly वो क्या होगा? वीकली क्लास टेस्ट जो होगा हर संडे को एक बजे, ठीक है। हमारा जो वीकली क्लास टेस्ट है स्टूडेंट्स वो होगा हर संडे को एक बजे, जो पोर्टल पे लग जाएगा, आप घर से भी उसे दे सकते हैं, ऑफलाइन चाहे तो प्रिंट आउट लेके आप हमारे सेंटर पे भी आके दे सकते हैं मोहाली में, क्लियर। तो अब मुद्दे की बात यह है, आपको डाउट सेशन मिल गया, सब कुछ मिल गया। ये जो आपका वीकली क्लास टेस्ट है ना, इसका सोल्यूशन कैसे मिलेगा? इसका सोल्यूशन आपको मिलेगा वीडियो सोल्यूशन। मतलब अगर आपने टेस्ट दिया, कोई क्वेश्चन समझ नहीं आया या जो मैंने आपको पीडीएफ दी उसमें कोई दिक्कत आई, तो यहाँ पे आपके पास सारा का सारा डेटा वीडियो सोल्यूशन के रूप में पड़ा। एक एक क्वेश्चन जो क्लास में डिस्कस होगा, एक एक क्वेश्चन जो आपको प्रैक्टिस शीट में मिलेगा, एक एक क्वेश्चन जो टेस्ट में मिलेगा, सबका वीडियो सोल्यूशन अवेलेबल है, क्लियर। और आपके पास ऑलमोस्ट तीन से चार क्लास आपके पास किसकी मिलेंगी वीकली आपको डाउट सेशन की, क्लियर। तो ये सब आपको मिल रहा है एक बैच के अंदर, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, प्लीज उसे अवेल कीजिए और जुड़िए abhimanu IAS के साथ। नंबर वन बना हुआ लगातार पच्चीस साल से बाईस सौ प्लस सिलेक्शन के साथ, क्लियर। तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए channel as, channel as well as the video. Next जो लिंक मिलेगा आपको वो मिलेगा बेटा हमारा व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक, जिसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, प्लीज उसे भी आप अवेल कर लीजिए, क्लियर, क्योंकि यहाँ पे भी कुछ ना कुछ अपडेट होता ही रहता है, ठीक है जी। चलिए अब देखो मेरे पास क्या है। अब मेरे पास आज का जो सेशन है वो है sitting Arrangment, जिसका एक आधा क्वेश्चन आपको पेपर में पूछा जा सकता है, क्लियर। देखिए क्या दिए, seven people A B C D E F G are sitting in a circle, five of them, ये बहुत इंपॉर्टेंट है because थोड़ा सा एडवांस लेवल का क्वेश्चन है ये, क्योंकि मैं इस बार सोच के चल रहा हूं कि पिछले कुछ सालों में क्वांट का लेवल तो बढ़ा दिया बट रीजनिंग का लेवल वही है। अगर थोड़ा सा लेवल अप होता है तो हम उसको कैसे एनकाउंटर करेंगे, हम कैसे टैकल करेंगे, उसको लेके ये वीडियोस में लेके आ रहा हूं कि बाई चांस अगर आपका रीजनिंग का थोड़ा सा भी लेवल अप होता है तो वो इन क्वेश्चंस के थ्रू आपसे कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा पूछ सकता है, जो यहाँ पे मैंने प्रोवाइड किया कि पहले क्वेश्चन था, शायद मैंने करवाया था कि आउटसाइड फेसेस इनसाइड फेसेस, अब इसमें क्या सात परसेंट है, कुछ ने अंदर मुंह किया वो और कुछ को बाहर, ठीक है, या अनइवन वाला केस है। Seven people A B C D E F G are sitting in a circle facing, five them are facing the centre while two facing opposite. इसका मतलब मेरे पास कितने सात परसेंट है, एक दो तीन चार पांच छह सात परसेंट है, पांच इनसाइड लिख लेता हूं मैं, पांच इनसाइड एंड टू आउटसाइड, ठीक है। पांच का फेस अंदर को, दो का फेस बाहर को है, क्लियर। अब देखो जरा, opposite to C sits second to left of D and both are facing the centre. देखो मेरे को क्या दिया, C sits uh, Third to left of D, मतलब अगर मैं यहाँ पे डी बनाता हूँ, ये ऊपर देखिएगा जी, अगर मैं यहाँ पे डी बनाता हूँ, थोड़ा ऊपर लिख देता हूँ, तो इसका थर्ड लेफ्ट वन टू थ्री, तो क्या सी यहाँ पे आएगा, और दोनों के दोनों फेसिंग इनवर्ड है मेरे पास। ये भी इंफॉर्मेशन मेरे को इजीली पता चल रही है। क्लियर? देखो नेक्स्ट क्या है, and both of centre, E is neither an immediate neighbour of D nor C, मतलब ई यहाँ पे नहीं आ सकता, <coughs> अच्छा ई यहाँ पे नहीं आ सकता, ई यहाँ नहीं आ सकता, ई यहाँ नहीं आ सकता, बिकॉज वो सी और डी का नेबर है ना, तो डेफिनेटली ई की मेरे को पोजीशन ये दे दी गई। ठीक है, the one sitting exactly between D and F is facing opposite to the centre. देखो डी और एफ, उसने कहा डी और एफ के बीच में एक पर्सन बैठ रहा है, मुझे नहीं पता कौन बैठ रहा है, बट उसने कहा डी यहाँ पे है तो डेफिनेटली देखो यहाँ पे ई आ गया, तो यहाँ पे कंफर्म एफ आएगा, और ये वाला जो पर्सन है वो आउटसाइड फेस कर रहा है। क्लियर आ गई बात? ई एफ का भी कुछ नहीं पता मुझे। ठीक है जी। अच्छा, D and F is facing opposite centre, G sit third to the right of A. देखो डी है वो, uh, एक minute, sorry G not D, G sits third to the right of A and G is facing the centre. अब जी कहां पे आएगा ये सोचने वाली बात है। जी और ए की पोजीशन मुझे यहां पे बिल्कुल ही बिल्कुल फिक्स कर दी गई है। ठीक है, देखो अब अगर मैं जी को यहां लेता हूं, थोड़ा कलर चेंज करते हैं। ठीक है, देखो अगर मैं जी को यहां लेता हूं, क्या दिया है, G is third to the right of A. देखो अगर ए यहां पे आएगा, अगर ए यहां पे आएगा तो ए का राइट ही हो गया, एक दो तीन, तो क्या जी यहां आ सकता है? सोचिए देखिए कि अगर ए यहां पे है तो जी यहां आएगा, क्योंकि ए यहां नहीं आ सकता। ठीक है, तो अब मेरे पास कौन सा बचा फिर, क्या सारे के सारे प्लेस हो गए? एक बच गया मेरे पास, कौन सा बच गया? ए गया, ए हो गया, बी बचा शायद, तो क्या बी यहां आएगा? यस, मुझे यही बिल्कुल सही लग रहा है, एक बार क्रॉस चेक कर लीजिए। D B E G C F A और डी, मेरे ये सारे के सारे प्लॉट हो चुके हैं। देखिए क्लियर? तो ये बहुत आसान क्वेश्चन था, बट थोड़ा सा आपको सोचना पड़ेगा कि किस हिसाब से, बिकॉज ये वाला ए और जी मेरे को देखना पड़ेगा। क्लियर? अच्छा, फेसिंग ऑपोजिट वाले आप मुझे देखने पड़ेंगे। अच्छा, E is neither immediate neighbour of nor D, the one who sits between A and F is facing opposite to the center. G sit third to the right of A and G is facing the center. तो G फेसिंग सेंटर है, ठीक है, ये B भी फेसिंग सेंटर है, तो E मेरे पास फेसिंग ऑपोजिट हुआ क्या? देखिए क्या E का कोई E का कोई एविडेंस मिल रहा है मुझे? यस, E मेरे को फेसिंग ऑपोजिट ही मिलेगा क्योंकि बाकी सारे सेंटर वाले हैं। तो पहला क्या दिया?
Which of the following pair represent person facing opposite to centre, तो इसका क्या होगा? ए एंड ई। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्या दिया मेरे को? Who is second to the left of A, देखो लेफ्ट ऑफ ए, अब ए का लेफ्ट, ए का सेकंड लेफ्ट के बी हुआ, आंसर आया ऑप्शन नंबर फोर। क्लियर। तो ये बहुत इजी क्वेश्चन था जो हमने अभी किया है। क्लाइंट काइंडली इसको नोट कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Eight person A B C D E F G and H are sitting around a rectangular table. देखो ये खास टाइप है, है बेसिकली ऐसा ही, बट बहुत इजी क्वेश्चन है। रेक्टेंगुलर टेबल की बात की गई है, देखो मतलब ऐसे करके टेबल है। अच्छा इस रेक्टेंगुलर में हो क्या रहा है? Two person sit on the four side, मतलब एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, ठीक है जी। Four facing the centre, person sitting on the opposite faces are exactly opposite to each other, मतलब इसीलिए मैंने शुरू में बना दिया ऐसा दिया हुआ, ठीक है। अच्छा डी फेसेस नॉर्थ, देखो अब दो हैं, दो की डी पोजीशन हो सकती है ना नॉर्थ वाले, तो मैं दो बनाता हूं इसको, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ। देखो डी यहां पे भी आ सकता है, नॉर्थ फेसिंग है, क्लियर, और डी मेरा यहां भी आ सकता है, नॉर्थ फेसिंग है, तो डी की दो ही पोजीशन है, ज्यादा मुझे दिक्कत नहीं होने वाली, इसमें से कर लूंगा मैं, लिख देता हूं, और या तो ये कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ पॉइंट होगा जहां से कैंसिल आउट हो जाएगा। अच्छा D faces north and sits exactly opposite to H, इसका मतलब कि डी यहां पे है तो एच यहां पे होगा, और अगर डी यहां पे है तो मेरा एच यहां पे होगा। क्लियर आ गई बात। चलिए E is immediate left of H. अब देखो जरा, अब मेरे को ये पता चल गया ई साउथ फेसिंग है। देखो एक बात याद रखो, जब नॉर्थ फेसिंग करोगे ये राइट ये लेफ्ट, जब साउथ फेसिंग करोगे ये क्या हो जाएगा आपका लेफ्ट और ये राइट। क्वेश्चन में क्या दिया है? E is immediate left of H, अगर ई का लेफ्ट इधर है तो डेफिनेटली ई यहां पे हो गया, तो ये क्या हो गया मेरा खत्म। क्लियर। ई इज, क्योंकि एच के फिर राइट में आ जाएगा क्योंकि एच साउथ फेसिंग है, तो ये भाई खत्म हो गया, इसे मैं मिटा देता हूं। चलिए नेक्स्ट क्या बोल रहा है मुझे ये पता चल गया है, ठीक है। E is immediately left of H, A and G sit on the same side, मतलब या तो ए जी यहाँ पे या यहाँ पे, वो सेम साइड पे, मतलब सेम साथ साथ है, वो कहने का मतलब ये कि ए और जी की जो पोजीशन है वो बिल्कुल साथ साथ दी हुई है, चाहे यहाँ पे चाहे यहाँ पे, मुझे भी कुछ नहीं पता, ठीक है।
E is immediate left of H, A and G, मतलब ए और जी साथ दिए हुए मुझे, ये भी लिख लेता हूँ। G is exactly opposite to B, मतलब जी के ऑपोजिट में क्या है, बी है मेरे पास। B who is to the immediate left of C, अच्छा B A is next to left of D, तो ए के लेफ्ट में क्या है, सॉरी डी के लेफ्ट में क्या है ए, और मुझे क्या दिया ए और जी एक साथ है, और जी के ऑपोजिट में क्या आ गया बी। अच्छा और कुछ इंफॉर्मेशन प्रोवाइड है, D faces north and sit opposite to H, E is to the immediate left of H. अच्छा A is A and G on the same side, G is exactly opposite to B, who is immediate right of C. इसका मतलब यहाँ पे आ गया सी। अब कौन बचा मेरे पास, ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, डी हो गया, ई, एफ बचा, फिर एफ यहाँ आएगा। क्लियर? तो ये देखो कितना आसान सा क्वेश्चन था, थोड़ी सी इंफॉर्मेशन के साथ मैंने पूरा क्वेश्चन कर दिया। काइंडली इसको नोट कीजिए, फिर आगे चलेंगे, पूछते हैं। अब देखते हैं क्या क्या पूछा, जल्दी से नोट कर लीजिए इसको, नोट कर लीजिए, फिर देखते हैं इसमें क्या पूछा हुआ, जल्दी से नोट करें प्लीज। चलिए अब देखते हैं, होपफुली आपने नोट कर लिया होगा। देखते हैं पहला क्या पूछा है मेरे से। Who is opposite to A, तो ए के ऑपोजिट में कौन है मेरे पास, ए के ऑपोजिट में क्या है, सी। तो आंसर क्या आ गया मेरे पास, option number none of this. क्या नन ऑफ दिस आया मेरे पास आंसर? क्लियर, क्योंकि सी तो मेरे को दे ही नहीं रखा। चलो नेक्स्ट क्या है, अच्छा who is next to E in clockwise direction, E से राइट में कौन है, क्लॉकवाइज ऐसे चलेंगे तो बी आ गया आंसर। चलिए option number second is the right answer B. चलिए नोट कीजिए फटाफट, नेक्स्ट पे चल रहे हैं। क्लॉकवाइज पूछा ना कि एंटी क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज है ना तो बी आएगा। चलिए चलिए नेक्स्ट क्या है, लास्ट क्वेश्चन आज की क्लास का, मतलब अच्छा क्वेश्चन है। <coughs> Eight person P Q R S T U V and W are sitting around a circular table facing the centre. अब ये सिंपल है, फेसिंग द सेंटर है, कुछ इंफॉर्मेशन दी होगी उसको मुझे लेके चलना है। Not necessarily in the same order, T is sitting third to the right of P. सबसे पहली बात, कितने पर्सन है मेरे पास, वी हैव एट पर्सन, चार, one two three four five six seven eight. अगर दो केसेस बनेंगे दो में चलेंगे। देखिए T is sitting third to the right of P, अगर पी है वन टू थ्री तो टी आ गया। W is sitting second to right of S, अच्छा ठीक है, एस जहाँ भी है, एस अगर मेरा यहाँ है तो एस का राइट कौन सा होगा, यहाँ तो आ नहीं सकता। एस का राइट अगर मेरा ये फेसिंग है तो one, W sitting second to the right of S, मतलब डब्ल्यू यहाँ पे आएगा एक छोड़ के एस के साथ, ठीक है। अगर यहाँ फेसिंग है, यहाँ फेसिंग है जब भी ऐसा ही आएगा। अच्छा S is not an immediate neighbour of P O T, मतलब एस यहाँ नहीं आएगा, एस यहाँ नहीं आएगा, एस यहाँ नहीं आएगा और एस यहाँ नहीं आएगा।
तो इन दो पोजीशंस में से मेरे पास कहीं पे आ सकता है, मुझे नहीं पता अभी कहाँ पे आएगा एस, है ना। मेरे पास जो वैलिड इंफॉर्मेशन है या तो एस यहाँ आ सकता है या यहाँ आ सकता है। बना के देखते हैं एस कहाँ पे आना चाहिए, ठीक है जी। अच्छा अच्छा चलो, अच्छा इस पोजीशन को प्लॉट कर सकता हूं मैं कि अगर मैं एस और डब्ल्यू को लेके चलूं, अगर मैं एस और डब्ल्यू को प्लॉट करने की कोशिश करूं, S is sitting right, W is sitting second to the right of S. अगर मैं इसको प्लॉट करूं तो मैं कैसे प्लॉट करूंगा ये समझिए जरा एक बार। देखो अगर मैंने एस मेरे इन दो पोजीशन पे आ सकता है, अगर एस यहां गया इसका सेकंड राइट ये हुआ तो यहां तो आ नहीं सकता, तो डेफिनेटली एस मेरा यहां पे और डब्ल्यू मेरा यहां पे, कंफर्म हो गया ये, क्योंकि मेरे पास सिर्फ एस के दो पोजीशंस बचे हैं, या तो ये आइदर this और दिस। अगर मैंने एस को यहां लगाया, इसका सेकंड राइट पी बैठा, अगर एस यहां लगाया तो इसका सेकंड राइट क्या बैठेगा, W, W sitting second to right of S, S is not an immediate neighbour of P और टी, ठीक है जी। U and Q are immediate neighbours of each other. अब देखो जरा ध्यान से, मेरे पास, मेरे पास कौन सी पोजीशन बची, यू और क्यू, इमीडिएट नेबर सिर्फ दो ही है, या तो यहां ये यू क्या हुआ आएगा या यहां यू क्या हुआ आएगा, ये भी कंफर्म हो गया मेरे पास, क्योंकि और इमीडिएट नेबर कहीं नहीं बचा हुआ मेरे पास, सिर्फ इन दो को छोड़ के। अच्छा, Q is not immediate neighbour of P, चलो जी ये भी कंफर्म हो गया कि क्यू मेरे पास इमीडिएट नेबर नहीं है पी का, तो यहाँ पे यू आ गया और यहाँ पे मेरा क्यू आ गया। अब क्या बचा देखो मेरे पास, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सिर्फ दो पोजीशन बची है, एक ये और एक ये। V is not immediate neighbour of W, तो डेफिनेटली we आ गया यहाँ पे। अब कौन सा बचा मेरे पास, कौन सा बचा फिर मेरे पास, क्या मेरे पास यहाँ पे अब आर बचा, आर ही रह गया मेरे पास, यस, यहाँ पे क्या आएगा आर। क्लियर। एक बार फिर मैं इसको रिवाइज कर दूं क्वेश्चन को, बहुत अच्छा क्वेश्चन था और ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में थोड़ी डिफिकल्टी क्रिएट कर सकता है। देखो <coughs> सबसे पहले क्वेश्चन में क्या दिया था, T is sitting third to the right of P, तो सबसे पहले पी प्लॉट किया, इसका first right, second right, third right क्या हो गया, टी हो गया, ठीक है। अच्छा, W is sitting second to right of S and S is not immediate neighbour of P और टी, तो एस यहां नहीं आ सकता, एस यहां नहीं आ सकता, यहां नहीं आ सकता, यहां नहीं आ सकता, तो एस के लिए दो, मेरे पास सिर्फ दो पोजीशंस बची थी एस के लिए, दिस और दिस, या तो मैं यहां बिठाऊं एस को या यहां बिठाऊं। अब उसने एक बात बोली, मैं W is sitting second to right of S, मतलब एस के सेकंड राइट, मतलब एस है वन टू, अगर एस मेरा यहां पे आ गया तो सेकंड राइट ये बैठा, तो इसका मतलब एस डेफिनेटली यहां आएगा और उसका सेकंड राइट में डब्ल्यू यहां आ गया। यहां से पकड़ना था क्वेश्चन हमें। U and Q are immediate neighbours, neighbours के लिए सिर्फ दो पोजीशन बची थी मेरे पास, ये वाली, अगर ये बची थी तो या तो यहां क्यू आएगा या यहां यू आएगा। अब मुझे एक इंफॉर्मेशन और दे दी गई, Q is not immediate neighbour of P, तो क्यू पी का नेबर नहीं है, तो डेफिनेटली क्यू यहां पे और यू यहां पे। फिर क्या बचा मेरे पास, क्या बचा मेरे पास? V is not imaginary और नेबर और डब्ल्यू डब्ल्यू के साथ वी नहीं आ सकता तो वी आ गया यहाँ पे और बचा हुआ आर आ गया यहाँ पे। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन था, मुझे बहुत पसंद है ऐसा क्वेश्चन क्लियर क्योंकि इंफॉर्मेशन दी भी है प्लॉट भी करनी है। बेसिकली ऐसा ही क्वेश्चन मैं पेपर में एक्सपेक्ट कर सकता हूँ कि मेरे को थोड़ा असमंजस में दो कंडीशन तीन कंडीशन बनानी पड़ सकती है। क्लियर तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। चलिए देखते हैं क्या दिया इस क्वेश्चन में अब, क्या पूछा हमसे। If R is position with respect to V R position with respect to V V है तो ये क्या हो गया वी का? अगर वी मेरे पास फेसिंग साउथ है तो अगर देखो मैं फिर बता दूँ, ये राइट और ये लेफ़्ट ऐसे बना के देख सकते हो आप तो ये क्या हो गया? लेफ़्ट ये होगा राइट सेकंड टू राइट हाँ जी, क्या आया? सेकंड टू राइट क्लियर चलिए नेक्स्ट पे चल रहे हैं, फटाफट इसको नोट कीजिए नेक्स्ट पे चलेंगे। राइट ऑफ़ बी चलिए लास्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है मेरे पास? Four of following are alike in a certain way based upon their sitting position in the above arrangement and so form a group which one does not belong to the group. देखें जरा कौन सा बिलोंग नहीं करता और क्या अलग से आर ओ पहले आर ओ को देखिए जरा। देखिए ये रहा आर और ये रहा आर क्यू होना चाहिए इसका मतलब फिर। आर क्यू होगा, ये यू नहीं होगा, ओ तो है ही नहीं। तो आर और क्यू को देख लेते हैं आर और क्यू ऑपोजिट नहीं ऑपोजिट नहीं है, एक मिनट देख लेते हैं मैं चेक कर लेता हूँ डेटा एक बार। चलिए नेक्स्ट क्या है? पीवी चलिए पीवी में देखो क्या है, ये ये पी है और ये वी है। ये भी ऑपोजिट है, यहाँ से भी मुझे ऑपोजिट से दिख रहे हैं कुछ ठीक है? अच्छा नेक्स्ट क्या मेरे पास? टीपी टी पी ये ऑपोजिट नहीं है, बाकी भी एक बार चेक कर लें भाई। अच्छा U S W T U S U S and W T सारे के सारे ऑपोजिट है सिर्फ़ टी और पी को मेरे छोड़ के तो option number C T P is the right answer clear तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। <coughs> मैं आपको फिर एक बार बता दूँ कि आपकी टाइमिंग है तीन से साढ़े चार, नया बैच हो चुका है स्टार्ट क्लियर तो four days a week batch है टोटल एक सौ अस्सी से ज़्यादा लेक्चर हैं, जो आपको लाइव लेक्चर्स मिल रहे हैं वो मिल रहे हैं नब्बे फिफ्टी क्वांट के पच्चीस लॉजिकल और पंद्रह आपको इंग्लिश के लेक्चर्स मिल रहे हैं क्लियर ये आपका live online plus offline batch है। प्रीवियस ईयर के कितने लेक्चर मिल रहे हैं आपको पंद्रह एमसीक्यू प्रैक्टिस सेशन कितने मिल रहे हैं fifty plus live mentorship session कितने मिल रहे हैं आपको thirty plus clear WhatsApp group का लिंक भी दिया गया, ठीक है? नेक्स्ट मैं बात कर रहा था Micro Courses जो मेरी टारगेट बेस्ड स्टडीज़ है ना, जो मेरी टारगेट बेस्ड स्टडी है ना, उसमें बहुत काम आती है। कैसे काम आती है? देखो, जब आप टॉपिक्स को चूज़ कर लोगे ना, जैसे ही आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देख लोगे ना, भाई प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मैंने देख ली, प्रीवियस ईयर एनालिसिस मैंने कर ली, उसके बाद आपको पता चलेगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट डेटा कहाँ से, वो इंपॉर्टेंट डेटा कैसे करोगे। आप कहीं भी जाओगे, आपका पूरा का पूरा कोर्स दे देंगे कि भाई ये कर लीजिए। बट मुझे तो खाली अगर sitting Arrangment करना है तो मैं sitting Arrangment ही करूंगा, है ना। अगर मुझे कोई और चैप्टर करना है, अगर मुझे एनालॉजी करना है तो एनालॉजी करूंगा मैं। अगर मुझे नंबर सीरीज करना है जहां से एक से दो क्वेश्चन आ रहे हैं तो नंबर सीरीज करूंगा। अगर कोडिंग डिकोडिंग जहां से एक से दो क्वेश्चन मिनिमम आ रहे हैं हर साल तो कोडिंग डिकोडिंग करूंगा। तो मुझे क्यों करना? तो टारगेट बेस्ड स्टडी के लिए सबसे अच्छा क्या है मेरा? <coughs> Micro Courses. चलिए बात करते हैं जरा Micro Courses की। चलिए मैं आपको यहाँ से पूरा ओपन करके दिखा दूंगा, बट इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी देखने को मिलेगा। abhipedia dot abhimanyu dot com पे भी आप जाके अवेल कर सकते हैं इसे। देखिए चूज एग्जाम करेंगे स्टूडेंट्स। चलिए चूज एग्जाम अगर मैं करूंगा तो यहाँ पे जाना मुझे सिविल सर्विसेज csat पे, क्लियर? क्योंकि इसके बिना आगे नहीं बढ़ पाएंगे आप, याद रखिए। अगर csat में point two five point one number भी कम हो ना, आपका पूरा एक साल खत्म है, ध्यान रखिए। तो प्लीज सीरियस रहिए इसके पीछे। यहाँ पे सारे सब्सक्रिप्शन है स्टूडेंट, यहाँ वीडियो कोर्सेज हैं, टेस्ट कोर्सेज यहाँ पे मेरे माइक्रो वर्स है, Micro Courses मुझे देखने को मिल रहे हैं। देखिए सबसे पहले यहाँ पे दस डिजिट का मोबाइल नंबर रखिए, या मैंने आपको एक नंबर दिया था, नंबर दिखाया था, कौन सा नंबर मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए ये number nine five one triple seven one six five one, इस नंबर पे आप कॉल भी कर सकते हैं, इस नंबर पे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, डायरेक्ट मुझसे ही आपकी बात होने वाली है, क्लियर। <coughs> तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले जैसे मैथ एंड मेंटल एबिलिटी की बात करें, अगर आप नंबर सिस्टम को तवज्जो दे रहे हैं, नंबर सिस्टम ही करना है, तो यहाँ पे नंबर सिस्टम अवेलेबल है, कितने का? सिर्फ और सिर्फ तीन सौ चौबीस रुपए का, ऑलमोस्ट ट्वेंटी टू परसेंट। अब इससे वेटेज बढ़ गई है, ट्वेंटी फाइव के राउंड हो गया, पंद्रह से अठारह बीस क्वेश्चन आ रहे हैं आपके इस नंबर सिस्टम के। जैसे सिंप्लीफिकेशन की बात करें, नंबर सिस्टम कितने का? दस क्लास तीन सौ चौबीस रुपए का, नौ लेक्चर्स दिए हैं, सॉरी नौ वेब नोट्स और फोर ट्वेंटी थ्री आपके पास मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है। इन मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में आपका प्रीवियस ईयर तो हो ही रहा है, आपको टेस्ट सीरीज की तरह भी यूज कर सकते हो उसे आप, मतलब पंद्रह बीस क्वेश्चन का डेटा कंपाइल किया और टेस्ट की तरह आपने इसको दे दिया, ठीक है। नो वेब नोट्स और दस क्लास लेक्चर्स मिल रहे हैं सिर्फ और सिर्फ तीन सौ चौबीस रुपए में एक साल के लिए। और आप छह मिनट का ट्रायल भी देख सकते हैं, ट्रायल लेने के बाद ही आप इसको परचेज करने का फैसला करें, क्लियर। मैं अभी बोलूंगा, मेरे कहने में जाइए। जैसे सिंप्लीफिकेशन है, छह मिनट का ट्रायल इसके साथ भी है। जहां जहां पे वीडियो लेक्चर्स क्लासेस हैं, हर एक के साथ आपको क्या दिया गया है, वीडियो आपको ट्रायल दिया गया, ठीक है। जैसे परसेंटेज, परमुटेशन, कॉम्बिनेशन, ठीक है। थोड़ा सा मैं रीजनिंग का दिखा दूं आपको जरा। जैसे लॉजिकल रीजनिंग की मैं बात करूं आपसे, जैसे छब्बीस सौ तिरपन रुपए का पूरा कोर्स है, ठीक है। जैसे पजल टेस्ट हो गया, रैंकिंग एंड ऑर्डर हो गया, statement conclusion, direction sense, syllogism, आप अपने चूज कर सकते हैं टॉपिक्स को जो आपको करना है। जैसे कोडिंग डिकोडिंग, अभी हम sitting Arrangement कर रहे थे ना, देखिए अभी sitting Arrangement आएगा आपके, ये देखो sitting Arrangement ऑलमोस्ट ढाई से तीन परसेंट क्वेश्चन आ रहे हैं। तो सिर्फ वन एटी सेवन का छह लेक्चर्स हैं, दो वेब नोट्स और four fifty multiple choice question है, क्लियर।
नेक्स्ट क्या मेरे पास? इसी तरीके से मेरे पास इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन का दिया गया है। अगर मैं आपको पूरा ओपन करके दिखाऊं, सिर्फ और सिर्फ दो Micro Courses हैं इसके अंदर, एक आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का और एक आपके पास है word building antonym and synonym का। क्लियर? ये कुछ मैं बता दूं, हमारे स्टूडेंट्स हैं जैसे मिसेस स्पर्श का 51 रैंक था, अर्नब का कितना था 56, जतिन का 91, दिव्या का 105। इसी तरीके से बहुत सारे रैंक होल्डर्स हैं। बट इनकी एक खास बात क्या थी, इन्होंने जीएस के साथ CSAT को भी इतना ही तवज्जो दिया, क्योंकि इनको पता था अगर एक नंबर भी कम आएगा तो कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा, आपका पूरा एक साल खराब हो जाएगा। क्लियर? तो डिस्क्रिप्शन में आपको दिया गया फुल कोर्स का लिंक, Micro Course का लिंक और आपके व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक। तो प्लीज इसे अवेल कीजिए। प्लीज वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना चैनल को मत भूलिए। Thank you.